कोई स्मार्टफोन कंपनी अगर कम प्राइस में ज़्यादा पावरफुल स्पेसिफिकेशंस के साथ फ़ोन लॉन्च कर सकती है तो वो है इन्फिनिक्स। इन्फिनिक्स का एक और नया फ़ोन लॉन्च होने वाला है जो कि 30 मई को लॉन्च हो सकता है। हालांकि इसकी लॉन्चिंग को लेकर अभी तक कंपनी की तरफ से कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आई है, लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि ये स्मार्टफोन 30 मई को ही लॉन्च होगा। लॉन्च डेट सामने आ गई है तो स्पेसिफिकेशंस भी पता चल गए होंगे। तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको इस स्मार्टफोन्स के स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताता हूँ, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए। सबसे पहले आपको इसकी लॉन्च डेट और लॉन्च इवेंट के बारे में बताते हैं। जैसा कि आपको पता है कि ये फ़ोन 30 मई को एक ऑनलाइन इवेंट में लॉन्च होगा। पारस गुगलानी नाम के एक टिप्स्टर हैं जिन्होंने इनके लॉन्च से पहले ही इसके स्पेसिफिकेशंस को शेयर कर दिया है, जहां से ये डिटेल निकलकर सामने आई है कि इस फ़ोन में आपको किस तरह के स्पेसिफिकेशंस मिलने वाले हैं। इसके स्पेसिफिकेशंस में हम सबसे पहले इसकी डिस्प्ले की बात करते हैं। Infinix Note 30 5G phone को लेकर बताया गया है कि इसमें आपको 6.78 इंच की पंच होल डिस्प्ले मिलेगी। तो डिस्प्ले तो इसमें आपको अच्छी खासी बड़ी मिलेगी, साथ ही पंच होल डिज़ाइन है, यानी कि फ्रंट से देखने में भी ये स्मार्टफोन शानदार दिखेगा। फ़ोन में आपको फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन मिलेगा जो कि काफ़ी अच्छी बात है, साथ में 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट होगा। तो डिस्प्ले के स्पेसिफिकेशंस तो काफ़ी अच्छे हैं। एक चीज़ जो शायद आपको इस फ़ोन में अच्छी ना लगे वो ये है कि इसमें आपको एलसीडी पैनल मिलेगा, एमोलेड डिस्प्ले आपको इस स्मार्टफोन में देखने को नहीं मिलेगी। अगर इसमें एमोलेड डिस्प्ले होती तो इस फ़ोन का कोई मुकाबला नहीं था। लेकिन जहां हाल ही में लॉन्च हुए OnePlus Nord CE 3 Lite 5G में भी आपको एलसीडी पैनल ही मिलता है, जबकि वो स्मार्टफोन तो बीस हज़ार रुपये में आता है। मुझे उम्मीद है इसका प्राइस बीस हज़ार से कुछ कम होगा। मुझे उम्मीद है इसका प्राइस बीस हज़ार से कम होगा। वैसे मुझे लगता है कि ये फ़ोन पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये की रेंज में लॉन्च होगा। वीडियो को पूरा देखने के बाद आप भी कमेंट करके बताइए कि स्पेसिफिकेशंस के अकॉर्डिंग इस स्मार्टफोन का प्राइस क्या हो सकता है। अब बात चिपसेट की करते हैं। लीक के according Infinix Note 30 5G MediaTek Dimensity 680 chipset पर लॉन्च होगा, जो कि एक काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर है। इसकी रैम को लेकर जो अपडेट आया है उसमें ये बताया गया है कि इसमें आपको आठ जी बी रैम के साथ दो सौ छप्पन जी बी तक स्टोरेज मिलेगी। लेकिन मुझे ये लगता है कि इसमें आपको एक तो चार जी बी रैम के साथ चौंसठ जी बी स्टोरेज वेरिएंट मिलेगा और दूसरा इसमें आपको छः जी बी रैम के साथ एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज वेरिएंट मिलेगा और जो इसका तीसरा वेरिएंट होगा उसमें आपको आठ जी बी रैम के साथ दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज देखने को मिलेगी। यानी कि ये फ़ोन आपको कुल तीन रैम वेरिएंट में देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं फ़ोन के सबसे ज़रूरी फीचर जिस पर सबका ध्यान रहता है और वो है कैमरा। तो इस फ़ोन में आपको ट्रिपल रियर कैमरा मिल सकता है, जहां पर जो प्राइमरी सेंसर होगा वो 108 मेगापिक्सल का होगा। साथ में बैक पैनल पर 2 मेगापिक्सल के आपको दो सेंसर देखने को मिलेंगे, जिसमें से एक एआई सेंसर होगा। इसी तरह सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए इस फ़ोन में आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। तो जहां तक लीक के जरिए डिटेल सामने आई है तो इसके कैमरा स्पेसिफिकेशंस भी काफ़ी शानदार हैं।
Infinix Note 30 5G में आपको 5000 mAh की बैटरी के साथ 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल सकता है। तो ये सारे स्पेसिफिकेशन अभी तक इस स्मार्टफोन को लेकर सामने आए हैं। प्राइस इस स्मार्टफोन का क्या होगा वो डिटेल अभी तक सामने नहीं आई है। लॉन्चिंग डेट इसकी 30 मई है और ये फ़ोन किस तरह से परफॉर्म करेगा ये तभी पता चलेगा जब ये लॉन्च हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए।